गुड इवनिंग बच्चों, welcome to our channel Wifi-Study with Nandini में। बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि हम इतिहास विषय पढ़ रहे थे क्लास इलेवेंथ की, जिसमें हमने दो चैप्टर, तीन चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं और आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है इस्लाम का उदय। देखो, आपका जो यूनिट टू है बच्चों, उसमें तीन चैप्टर्स दिए हुए हैं। एक तो रोमन साम्राज्य, यानी तीनों महाद्वीपों में फैला हुआ रोमन साम्राज्य, दूसरा है इस्लाम का उदय और तीसरा है यावा, या यावर साम्राज्य। तो जिसमें से हमने एक चैप्टर कंप्लीट किया है और आज हम चैप्टर नंबर टू इस्लाम का उदय कर, करेंगे। तो देखो, इस लेस, इस जो लेसन है इसमें हम क्या पढ़ेंगे? इसमें हम मिस्र से अफगानिस्तान तक के विशाल क्षेत्र में जो समृद्ध इस्लाम धर्म का जो प्रचार प्रसार हुआ था उसके बारे में, पैगंबर मोहम्मद के बारे में, कुरान के बारे में, जो अरबी समाज थी उस, उसके विशेषताओं के बारे में, जो खलीफा हुए थे और जो खिलाफत जो संस्था थी उसके बारे में, इन सब विषयों के बारे में और बाद में जो खलीफाओं के बाद में जो सल्तनत स्टार्ट होती है, जो एक वंश के रूप में मुस्लिम समाज आगे बढ़ता है, इन सब के विषय, विषय में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो आइए बच्चों, हम स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है इस्लाम का उदय और विस्तार। ठीक है, तो देखो, सबसे पहले बच्चों किसी भी आ, साम्राज्य को पढ़ने के लिए उसका टाइम पीरियड जानना बहुत जरूरी है कि वो कब स्टार्ट हुआ था और कहाँ पर स्टार्ट हुआ था, यानी वो जगह कौन सी थी और वो टाइम पीरियड क्या था। तो देखो, अगर हम आज से तुलना करें तो लगभग चौदह सौ वर्ष पहले जो अरब प्रायद्वीप है उसमें हमें मुस्लिम समाज की शुरुआत देखने को मिलती है। ठीक है, अब ये जो जगह है वो जगह कौन सी है? देखो, जगह है मिस्र से अफगानिस्तान तक का प्रॉपर एरिया। ये जो प्रॉपर एरिया था, बिल्कुल विशाल क्षेत्र था, वो कौन सा था? मिस्र से अफगानिस्तान तक वाला एरिया। इसको हम अभी मैप में देखेंगे अगली स्लाइड में। तो इस मिस्र और अफगानिस्तान के बीच में जो विशाल क्षेत्र था, यहाँ पर जो समाज और जो संस्कृति ने जन्म लिया, जिस समृद्ध संस्कृति ने जन्म लिया, उसको कहा गया इस्लाम। उसके लिए जो शब्द प्रयोग किया गया उसके लिए प्रयोग किया गया इस्लाम। ठीक है, अब हमें वो कौन से स्रोत हैं, कौन से सोर्सेज हैं जिसके माध्यम से इस्लामी इतिहास की जानकारी मिलती है। तो सबसे पहले इतिवृत्त या त्वारिक के बारे में बात करेंगे। त्वारिक का मतलब होता है कि कोई भी घटना हो रही है तो उस घटना को उस कालक्रम के अनुसार ही डेट वाइज ही लिखे जाना। तो जब कोई घटना जिस कालक्रम में हो रही है, उसको हम उस समय के अनुसार लिखेंगे तो वो एक इतिहास के रूप में जब भी, भी पढ़ा जाएगा तो हमें टाइम पीरियड पता चल जाएगा। तो एक तो ये था। दूसरा था जीवन चरित, ये जिसको सिरा कहा गया। ये एक तरीके से आप बायोग्राफी समझिए, जिस जिसमें हमें पैगंबर मोहम्मद की जीवनी या उनकी बायो, बायोग्राफी या फिर उनके जो खलीफा हुए उनके बाद में उनकी बायोग्राफी और इसके अलावा जो बाद में जो भी वंश हुए हैं उन वंशों के बारे में जो जानकारी मिलती है, जो राजाओं के बायोग्राफी जो लिखी हुई है उसको जीवन चरित कहते हैं। पैगंबर मोहम्मद ने जो कथन बोले, जो जो भी उन्होंने सेंटेंस बोला, जो भी उन्होंने बात कही और इसके अलावा जो भी उन्होंने काम किया, ठीक है ना, उसके अभिलेख हैं। और इसको क्या बोला गया? हदीस, ठीक है, इसके माध्यम से। और कुरान पर निर्मित कुछ टीकाएँ हैं। टीकाओं का मतलब क्या है? देखो, जो ओरिजिनल कुरान है उसको आम जनता को पढ़ना और समझना उनके लिए मुश्किल है, तो उसको सामान्य लोगों के लिए उसके जो भी पैराग्राफ थे, उसके जो भी आप पैराग्राफ कह सकते हैं, पद कह सकते हैं, तो उनको सामान्य भाषा में जनता, सामान्य जनता के लिए लिखा गया, तो जिनको बोला गया टीकाएँ, ठीक है, उसके माध्यम से। इसके अलावा जो भी उस समय जो भी घटनाएँ घटी, तो घटी हुई घटनाओं को लोगों ने जैसे अपनी डायरी में लिख लिया या किसी अखबार जैसे कुछ निकाल दिया, तो इस तरी, इस तरीके से भी वहाँ से जो हमें साक्ष्य मिले हैं उसके आधार पर। और कुछ दस्तावेजी प्रमाण का मतलब क्या होता है कि जो कानूनी दस्तावेज थे अरब में, जो कानूनी रूप से इस्तेमाल किए जाते थे, जो रा, राजा के द्वारा, प्रशासन के द्वारा जो कुछ भी कामकाज होता था, उसके कुछ दस्तावेज हमें मिले हैं। और वहाँ वहाँ की जो प्राचीन इमारतें हैं, वहाँ के जो शिलालेख है, वहाँ की जो मुद्राएँ हैं, उसके माध्यम से भी हमें इस्लाम धर्म से रिलेटेड या इस्लामी जो समाज था वो किस तरीके का था और उसके इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। अब देखो इस मैप के बारे में हमने बात करी है बच्चों। देखो नील नदी आप देख रहे हो, नील नदी या इजिप्ट और अरबी में जिसे हम मिस्र कहते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ से लेकर, यहाँ से लेकर मिस्र या इजिप्ट, यहाँ से लेकर ये पूरा, ये जो अफगानिस्तान वाला एरिया आप देख रहे हो, देखो बुखारा, समरकंद, ये सारा ऑक्सस, ये सारा, ये जो आप डॉटेड डॉटेड जो एरिया आप देख रहे हो, ये डॉटेड डॉटेड सारा एरिया क्या है? मोहम्मद के, मोहम्मद के अधीन इस्लाम का प्रसार और मध्यवर्ती इस्लामी क्षेत्र 750। यानी पहले तो सिर्फ यहाँ पर था, यानी इस, इस वाली लाइन से हमें ये समझ में आ रहा है कि जब पैगंबर मोहम्मद थे तो उस समय जो इस्लाम का प्रचार प्रसार हुआ था वो बस इस वाले एरिया में था, लेकिन धीरे धीरे 750 तक आते आते जो इस्लाम का प्रचार प्रसार था वो पूरे, पूरे एशिया से लेकर पूरे अफ्रीका में हमें देखने को मिल जाता है, ठीक है।
इसके बाद देखो, जो अरब समाज था, क्योंकि इस्लाम का जो जन, जो अरा, इस्लाम की जो जन्मस्थली है वो कहाँ पर है बच्चों? वो है अरब में। तो हमें ये जानना जरूरी है कि जो अरब का समाज था उसकी जो लाइफ स्टाइल थी वो किस प्रकार की थी, ठीक है। तो सबसे पहले तो अरब जो देश है वो क्या है, वो कबीलों में बटा है, ठीक है, कबीलों में बटा हुआ है और खाना बदोश जीवन जीता था। जब तक कि जो इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार नहीं हुआ था या इस्लाम धर्म नहीं आया था, तो अरब के लोग कई सारे कबीलों में बटे हुए थे और एक खाना बदोश जीवन जीते थे। यानी जहाँ पर रहने की जगह मिले, जहाँ पर खाने की चीज मिले, वो वहीं पर जाके रहते थे। फिर जैसे ही खाने पीने का सामान समाप्त हो जाता था वो दूसरी जगह पर चले जाते थे। ऋतु के अनुसार भी प्रवास करते थे और खाने पीने के सामान के अनुसार भी प्रवास करते थे। तो इस तरीके से वो जीवन जीते थे। यहाँ के यहाँ के लोग सामाजिक, यानी इनकी जो सोशल लाइफ थी, पॉलिटिकल लाइफ थी, इकोनॉमिकल लाइफ थी, वो काफी ज्यादा क्या थी, पिछड़ी हुई थी तब तक कि जब तक सातवीं शताब्दी में इस्लाम नहीं आया था वहां पर, ठीक है। और इस्लाम के उदय से पहले, यानी उस जब इस्लाम का उदय नहीं हुआ था तो उसके पहले ही जो अरब है वहां पर एक खाना बदोश जनजाति थी जिसका नाम था बैंडोस, है ना। तो इसका अरब में क्या था, वर्चस्व था। मतलब इन्हीं सारी जनजातियों में कोई एक ऐसी जनजाति थी, कोई ऐसी ट्राइब्स थी जो काफी काफी ज्यादा स्ट्रांग थी पॉलिटिकली या सोशली काफी ज्यादा स्ट्रांग रही होगी, जिसका नाम था बैंडोस। तो उसका बोलबाला था वहां पर। अब देखो, अरब देश में प्रत्येक कबीले के खुद के देवी देवता थे, यानी अलग अलग देवी देवता थे वहां पर, है ना। अब इसके बाद मक्का में स्थित काबा वहां का मुख्य धर्म स्थल था। जो काबा था, क्या था, काबा कहाँ पर स्थित है, मक्का में स्थित है। और बिल्कुल फर्स्ट सेकंड वाली स्लाइड में आपने देखा होगा, एक घनाकार आकृति देखी होगी, वो क्या है, वो काबा है। तो उस धर्म स्थल को काफी पवित्र माना जाता था। किसके लिए, मुस्लिम समाज के लिए। खजूर वहां का मुख्य खाद्य पदार्थ था, ठीक है। और लोग लोगों का जो आर्थिक जीवन था वो व्यापार भी था और खेती भी था, ठीक है। और कुछ लोग गांव में रहते थे और कुछ लोग शहरों में आकर बस, बस गए थे। तो यानी गांव और शहर भी थे और व्यापार के साथ साथ में खेती का भी काम होता था। तो ये हमें सामान्य जानकारी मिलती है जो अरब समाज था उसकी लाइफ स्टाइल के बारे में। इसके बाद हम आते हैं कि पैगंबर हजरत मोहम्मद और इस्लाम, यानी हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि पैगंबर हजरत मोहम्मद कौन थे और उनके द्वारा क्या-क्या काम किया गया। तो देखो, सबसे पहले तो हम मैं बता दूं कि विश्व इतिहास के सबसे महान व्यक्तियों में एक है पैगंबर मोहम्मद, पहले तो आप ये जान लीजिए। दूसरी दूसरी चीज, इनका जो जन्म हुआ था वो 570 में मक्का में हुआ था। मक्का में ही काबा है, हमने पढ़ लिया है।
देखो, अब इनका जो कबीला था, इनका जो कबीला था वो क्या था? कुरैश था। क्या कबीले का नाम था? कुरैश नाम था। यहाँ पर नुक्ता लगेगा, ठीक है। और ये जो, और ये कहाँ के रहने वाले थे? मक्का के रहने वाले थे। और जो ये कुरैश, जो ये कबीला था, इसका जो काबा धर्म स्थल था, इस पे अपना अधिकार था, ठीक है ना। अब क्या होता है कि 612 में 612 ईस्वी तक आते आते जो पैगंबर मोहम्मद हैं, उन्होंने अपने आप को कहा कि वो खुदा के संदेशवाहक हैं। संदेशवाहक को अरबी में बोलते हैं रसूल। क्या बोलते हैं बच्चों? रसूल। तो उन्होंने कहा कि मैं खुदा का रसूल हूँ, यानी खुदा ने मुझे भेजा है। 612 ईस्वी में उन्होंने ऐसा बोला। तो काबा में इनकी जन्मस्थली है और काबा पर इनका अधिकार था। काबा में ही इन्हें पता चला कि ये खुदा के संदेशवाहक है। इसी वजह से मुस्लिम समाज या इस्लाम धर्म के लिए काबा का जो धार्मिक महत्व है वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है। काबा को एक पवित्र स्थान, धर्म स्थल माना जाता है और उसकी यात्रा करना, अपने जीवन में उसकी यात्रा करना बहुत ज्यादा जरूरी माना जाता है, ठीक है। अब देखो 622 में क्या होता है। 622 ईस्वी में पैगंबर मोहम्मद को अपने अनुयायियों के साथ में, यानी जो उनके मानने वाले थे, जो उनके विचारों पर भरोसा करते थे, जो उनके पीछे खड़े थे, उनको मक्का को छोड़कर मदीना आना पड़ा। क्यों? क्योंकि मक्का के लोगों ने विरोध किया था। जो वहां के समृद्ध लोग थे, पैसे वाले लोग थे, या जिनको लग रहा था कि उनका जो धर्म है उसके आधार पे कुछ भेदभाव किया जा रहा है, उनको पीछे रखा जा रहा है, कुछ ऐसी बात थी, तो इसके आधार पर उनको क्या करना पड़ा, मक्का को छोड़कर कहाँ पर आना पड़ा, मदीना आना पड़ा, ठीक है। अब इसके बाद जो ये यात्रा है, यानी मक्का से मदीना की जो यात्रा है, इस यात्रा को ही नाम दिया गया हिजरा। क्या नाम दिया गया? हिजरा। और यहीं से 622 ईस्वी वर्ष से ही मुस्लिम कैलेंडर यानी हिजरी सन की शुरुआत होती है। यानी टाइम पीरियड क्या है, जो हिजरी कैलेंडर है इसकी शुरुआत का टाइम पीरियड क्या है, 622 ईस्वी है। अब जब पैगंबर मोहम्मद मदीना आ जाते हैं तो वो मदीना को एक राजनैतिक संस्था के रूप में, एक राजनैतिक संस्था के रूप में इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। और ये के, ये, मतलब एक प्रशासनिक राजधानी बना देते हैं मदीना को। क्या बना देते हैं बच्चों? प्रशा, प्रशासनिक राजधानी बना देते हैं। मतलब उस प, उस पूरे एरिया के प्रशासन की जिम्मेदारी उस मदीना जो जगह थी उसको दे दी गई। और धार्मिक केंद्र के रूप में मक्का अभी भी व्याप्त था, क्योंकि काबा की इंपॉर्टेंस मैं आपको बता चुकी हूँ, ठीक है ना। तो धीरे धीरे क्या हुआ कि धीरे धीरे मोहम्मद साहब को मानने वाले और उनके विचारधारा का समर्थन करने वाले लोगों की संख्या क्या होती गई, बढ़ती गई। मोहम्मद साहब का मानना था कि जो ईश्वर है वो एक है और उस ईश्वर का क्या नाम है? अल्लाह है या खुदा है, है ना। कई सारे ईश्वर नहीं हो सकते। तो इस विचारधारा को मानने वाले लोगों की संख्या क्या होती गई? बढ़ती गई। तो जैसे जैसे ये संख्या बढ़ती गई तो उनका जो उनका जो क्षेत्र है वो धीरे धीरे क्या हो गया? बढ़ता गया। यानी जो इस्लाम धर्म को मानने वालों की संख्या बढ़ती गई तो उसके अधीन जो क्षेत्र था, जो जो भूभाग था, वो भी धीरे धीरे क्या हो गया? बढ़ता गया। अब देखो, इस्लाम में अल्लाह की इबादत की सरल विधियाँ, यानी जो इस्लाम धर्म है उसमें अल्लाह को मानने के लिए कुछ बातें बताई गई हैं, है ना, या बताया गया है कि आ, क्या करेंगे, है ना, ऐसी कौन सी क्रियाएँ करेंगे अल्लाह को मानने के लिए। तो सबसे पहले सलात, दैनिक प्रार्थना के बारे में बात की गई है, जिसमें पाँच समय की नमाज जरूरी है। नैतिक सिद्धांत के रूप में दो चीजें मानी गई हैं कि चोरी नहीं करना, यानी चोरी नहीं कर सकते, और खैरात बांटना जरूरी है। खैरात बांटने का मतलब होता है कि अगर हमारे पास कुछ दान करना, हमारे पास कोई चीज ज्यादा है और तो अपने हिस्से का बचा के कुछ बचता है तो वो लोगों में बांटना या गरीबों को बांटना, इस तरीके से। अब इस्लाम के पाँच स्तंभ या फर्ज बताए गए हैं। वो फर्ज क्या है कि विश्वास की गवाही, यानी अल्लाह पर भरोसा करना। ईश्वर एक है और उस ईश्वर का क्या नाम है? अल्लाह नाम है, ठीक है, खुदा नाम है, और उसके ऊपर भरोसा करना पहली चीज। दूसरी चीज, पाँच रोज की नमाज अदा करना। इसके बाद रमजान के महीने में रोजा करना, ठीक है। ज़कात यानी गरीबों को अनिवार्य दान, मतलब मोहम्मद साहब का ये मानना था कि अगर आपके पास ज्यादा है या आपके पास जो कुछ भी है उसमें से आप कुछ हिस्सा गरीबों के लिए बचा कर रख लें, जिसको क्या बोला गया? ज़कात बोला गया। और धार्मिक यात्रा के रूप में काबा की यात्रा करना यानी हज करना, ये पाँच स्तंभ बताए गए हैं। कहाँ पर बताए गए हैं? मशहूर हदीस है जिसका नाम है हदीस ए जिब्रील, उसमें बताया गया है, ठीक है। ये पाँच फर्ज बताए गए हैं किसी मुसलमान के, है ना। अब इसके बाद पैगंबर मोहम्मद का देहांत होता है और वो टाइम पीरियड कब है? 632 ईस्वी में, है ना। चलो अब इसके आगे हम आते हैं काबा के बारे में। देखो काबा के बारे में आपको बता दूँ कि एक घनाकार ढांचा है, ठीक है, और अरबी समाज में ये धार्मिक स्थल है और काफी ज्यादा इसका महत्व है, इसको पवित्र माना जाता है। और इसमें क्या क्या किया जाता था? इसमें बुत, पहले बुत रखे थे। क्या रखे थे? बुत रखे थे। और यहाँ के लोग, यहाँ यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर दूर दूर से लोग आते हैं इबादत करने के लिए। ये एक धार्मिक यात्रा होती है और इस इस धार्मिक यात्रा को हज नाम दिया जाता है। मक्का कहाँ पर स्थित है बच्चों? तो आप जान लीजिए, मक्का यमन और सीरिया, यमन और सीरिया के बीच का जो व्यापारिक मार्ग है वहाँ पर एक चौराहा है और उस पर स्थित है।
मक्का, ठीक है? हम्म देखो, अब काबा में क्या है? एक ऐसी पवित्र जगह पवित्र जगह को अरबी में हम हरम बोलते हैं, ठीक है? तो ये एक ऐसी पवित्र जगह है जहाँ पर हिंसा वर्जित है, यानी आप हिंसा नहीं कर सकते। और दूसरी चीज़, यहाँ पर जो भी व्यक्ति आता है दर्शन करने के लिए, उसकी सुरक्षा करना ज़रूरी है, सुरक्षा करना अनिवार्य है, यानी उसको सुरक्षा प्रदान की जाती है। इसके बाद अब देखो, हिजरा की शुरुआत के बारे में बात की गई है, जो मुस्लिम कैलेंडर था, यानी जो जिसको मुस्लिम कैलेंडर या इस्लामिक कैलेंडर कहते हैं। तो इस्लाम के शुरुआती दिनों में पैगंबर मोहम्मद का मक्का और मक्का और उसके इबादतगाह पर कब्जा था। क्यों? क्योंकि सबसे पहले तो वो यहीं के रहने वाले थे और इनका जो कबीला था वो काफ़ी स्ट्रांग था और यहीं का था और काबा पर उसका कब्जा था उस वाले एरिया पर। इसके बाद जैसे जैसे पैगंबर मोहम्मद को मानने वाले और उनके पीछे चलने वाले लोगों की संख्या बढ़ती गई तो मक्का में कुछ लोग थे जो समृद्ध थे और जिन्हें देवी देव जि, जिन्हें लगता था कि उनके धर्म में जो देवी देवता हैं उनको ठुकराया जा रहा है, लोग इसकी तरफ़ आकर्षित हो रहे हैं, तो उन्होंने मोहम्मद साहब का विरोध किया और ऐसी परिस्थिति में मोहम्मद साहब ने मक्का को छोड़कर मदीना की तरफ़ क्या किया, रुख कर लिया। अब ऐसे में क्या होता है, इस्लाम जैसे नए धर्म को मक्का की प्रतिष्ठा और समृद्धि के खतरा समझते थे, ठीक है, यही सारी बात हो गई। अब विरोध के कारण उन्होंने अपने अनुयायियों के साथ मक्का को छोड़ दिया और मदीना चले गए। तो जो ये यात्रा थी, इस यात्रा को हिजरा कहा गया और यहीं से मुसलमानों का हिजरी कैलेंडर स्टार्ट होता है, ठीक है, 622 से। अब देखो, अब इसकी शुरुआत कब से हुई थी? 622 से हुई थी, हमने पढ़ा हुआ है। सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि हिजरी वर्ष है जो बच्चों, वो चंद्र वर्ष पर आधारित है। किस वर्ष पर आधारित है? चंद्र वर्ष पर आधारित है, जिस जिसमें क्या है कि तीन सौ चौवन दिन है, ठीक है, और हर महीने में या तो उनतीस दिन है या तो तीस दिन है। तीन सौ चौवन दिन हो गए, हर महीने में उनतीस या तीस दिन हो गया, और इसके साल में कितने महीने हैं? बारह महीने हुए, ठीक है। और ये हिजरी वर्ष सौर वर्ष से कितना दिन कम है? ग्यारह दिन कम है। सौर वर्ष का मतलब क्या है? जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है ये सौर वर्ष पर आधारित है। पहले तो आप ये जान लीजिए, ग्रेगोरियन कैलेंडर वो कैलेंडर है जिसको जो हम इस्तेमाल करते हैं, जो अपनी डे लाइफ में हम आज आजकल इस्तेमाल करते हैं, जिसमें तीन सौ पैंसठ दिन होता है और तीन सौ पैंसठ दिन का एक वर्ष होता है और हर चौथे वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन होता है, जिसको लीप वर्ष कहते हैं। अब इसका निर्माण किसने किया था? तो देखो, ग्रेगोरियन कैलेंडर की स्थापना प्रो, पोप ग्रेगरी ने, किसने? पोप ग्रेगरी तेरहवें के द्वारा पंद्रह ईस्वी में किया गया था। 1582 में इसका निर्माण किया गया था। किसके द्वारा? पोप ग्रेगरी तेरहवें के द्वारा। अब नेक्स्ट है स्लाइड में है कि पैगंबर मोहम्मद द्वारा इस्लाम की सुरक्षा किस प्रकार से की गई। यानी अगर उन्होंने एक धर्म चलाया है, उन्होंने एक बात कही है, तो उस धर्म को किस तरीके से वो सुरक्षित करेंगे, है ना। तो इसके लिए उन्होंने क्या रखा, क्या आ, क्या बात कही। तो देखो, किसी भी धर्म को तब जीवित रख रखा जा सकता है या आ, उसको तब तक आगे बढ़ाया जा सकता है जब तक कि उस पर भरोसा करने वाले लोग जिंदा रहेंगे या उनकी संख्या रहेगी, ठीक है ना। तो इसी तरीके को अपनाते हुए मोहम्मद साहब ने तीन तरीके बताए हैं। पहला, उन्होंने कहा कि इस समुदाय के लोगों को आंतरिक रूप से मजबूत बनाया और उन्हें बाहरी खतरों से बनाया। अब देखो, आंतरिक रूप से मजबूत करने का मतलब क्या है? आंतरिक रूप से मजबूत करने का मतलब ये है कि हमने पहले पढ़ा कि जो अरब के कबीले थे उसमें कई, एक ही कबीला नहीं था, उसमें कई सारे कबीले थे। तो सबसे पहले तो उन सारे कबीलों को एक साथ लेकर आना, एकता के साथ उनको रहना सिखाना, भाईचारे के साथ रहना सिखाना, और जो भी बाहरी खतरे हैं, जो जिस भी तरीके का खतरा है, बाहरी खतरा या वो प्राकृतिक है या मानव निर्मित खतरा है, उससे लोगों की रक्षा करना। उन्होंने सुदृढ़ीकरण और सुरक्षा के लिए मदीन, देखो अब ये भी बात हम पढ़ चुके हैं कि एक राजनैतिक व्यवस्था या प्रशासनिक व्यवस्था बनाई उन्होंने, कहाँ पर? मदीना में बनाई थी। कहाँ पर बनाई थी बच्चों? मदीना में। और यहीं से वो पूरे अपने साम्राज्य का संचालन कर रहे थे। उन्होंने शहर में चल रही कला को सुलझाया और उम्मा को एक बड़े समुदाय के रूप में बदल दिया। उम्मा को एक बड़े समुदाय के रूप में बदल दिया। उम्मा वो लोग थे जो पैगंबर मोहम्मद को और उनकी बातों को मानते थे, ठीक है ना। तो उनको बोला गया उम्मा। इसके बाद हजरत मोहम्मद की प्रमुख शिक्षाएं क्या थी? तो शिक्षाएं वही थी जो पांच सिद्धांत है इस्लाम धर्म के स्तंभ जिनको कहा गया है, वो वो शिक्षाएं कहाँ दी गई थी, किसने दी थी? वो शिक्षाएं पैगंबर मोहम्मद ने दी थी। सबसे पहले उन्होंने कहा कि ईश्वर एक है जिसका नाम है अल्लाह, ठीक है? वही पूजनीय है और उस पर विश्वास रखने वाले होने चाहिए और जो उस पर विश्वास रखेगा उसे ही मुसलमान कहा जाएगा, वही मुसलमान है, ठीक है? प्रत्येक मुसलमान को दिन में पाँच बार नमाज़ अदा करनी चाहिए, ये भी बात हम पढ़ चुके हैं। ज़कात एक प्रकार का दान था जो गरीबों को दिया जाता था, ये भी हम पढ़ चुके हैं। रमज़ान के महीने में जो रोज़े रखे जाते हैं उसके बारे में भी पढ़ा है। और मुसलमान को अपने जीवन काल में एक बार काबा की हज यात्रा अवश्य करनी चाहिए। ये सारी शिक्षाएँ किसके द्वारा दी गई थी? हज़रत मोहम्मद की प्रमुख शिक्षाएँ दी थी, उनके द्वारा दी गई थी और यही बाद में जाकर इस्लाम धर्म के पाँच स्तंभ बन गए, जिसका पालन करना हर मुस्लिम का कर्तव्य बन गया। उम्मा कौन था? उम्मा वो था जिसको पैगंबर मोहम्मद चाहते थे कि उन आस्तिकों, उम्मा के ऐसे समाज की स्थापना करना जिन्हें सामान्य धार्मिक विश्वासों के ज़रिए आपस में जोड़ा जाए। यानी ये जो ये जो पाँच धार्मिक सिद्धांत बताए गए हैं ना, इनको जो मानते थे उनको उम्मा कहा गया और पैगंबर मोहम्मद इन, इनका ही ग्रुप बना रहे थे, इन्हीं को आपस में जोड़ रहे थे, ठीक है ना, और इनकी सुरक्षा कर रहे थे और इनकी जरूरतों को पूरा भी वो कर रहे थे साथ में। अब देखो, अब जब सोलह छह सौ बत्तीस में पैगंबर मोहम्मद का देहांत हो जाता है तो उस देहांत के बाद में जो उसकी राजनीतिक जो सत्ता है, यानी इस्लाम, जो इस्लाम समुदाय था या मुस्लिम समुदाय था, उसकी जो राजनीतिक सत्ता है वो अपने आप उम्मा के अंदर आ जाती है, यानी उम्मा में समाहित हो जाती है। क्यों उम्मा में समाहित इसलिए हो जाती है क्योंकि उम्मा वो लोग थे जो पैगंबर मोहम्मद को मानने वाले थे, उनकी बातों को मानने वाले थे, उनके विचारों को फैलाने वाले थे और उनके साथ रहने वाले या उनके साथ जुड़े हुए थे, ठीक है। तो अब क्या होता है कि इस प्रकार खिलाफत संस्था का आरंभ होता है। खिलाफत संस्था मतलब जो खलीफा थे, खलीफा कौन लोग थे बच्चों? खलीफा वो लोग थे जो प्रतिनिधि थे। किसके प्रतिनिधि थे? पैगंबर मोहम्मद के प्रतिनिधि थे, उन्हें खलीफा कहा गया। और जब पैगंबर मोहम्मद का देहांत हो जाता है 632 ईस्वी में, तो इसके बाद से ही जो खलीफा था, जो मोहम्मद, जो पैगंबर मोहम्मद का प्रतिनिधि था, वो क्या बनने लगे? वो उनके प्रतिनिधि के रूप में इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करने वाले बनने लगे। तो इस तरीके से खिलाफत संस्था का प्रारंभ होता है और एक उम्मा का जो समु, उम्मा समुदाय का जो नेता था, उम्मा समुदाय का जो नेता था, जो पैगंबर का प्रतिनिधि था, अब वो खलीफा बन गया और ऐसे ही चार खलीफा हुए। ऐसे ही चार खलीफा धीरे धीरे बने जिन्होंने इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार किया और पैगंबर मोहम्मद के जो काम थे, जो उनकी विचारधारा थी, उनका प्रचार प्रसार किया, ठीक है। तो देखो, खिलाफत खिलाफत का क्या उद्देश्य था या खिलाफत जो संस्था थी उसका क्या उद्देश्य था? कबीलों पर नियंत्रण कायम करना और जिनसे मिलकर उम्मा का गठन हुआ है। कबीलों पर नियंत्रण करना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि कबीले पहले भी बताया जा चुका है कि कई सारे कबीले थे अरब में और अगर अगर उनको राजनीतिक रूप से और धार्मिक रूप से एकत्रित करके नहीं रखा जाता तो वो धीरे धीरे क्या हो जाते, फिर से अलग हो सकते थे। ठीक है तो इस तरीके से नियंत्रण करना और उनसे मिलकर उम्मा का गठन करना, यानी जो हमने इस्लाम धर्म की पाँच विशेषताएँ पढ़ी हैं, जो धार्मिक विचारधाराएँ पढ़ी हैं, उनको मानने वालों का गठन करना। और जो राज्य है, यानी जहाँ पर ये उम्मा रह रहे होंगे, उनके लिए संसाधन जुटाना, यानी रिसोर्सेज जुटाना, उस तरीके के रिसोर्सेज जुटाना जिससे उनकी जो कुछ भी दैनिक जरूरतें हैं वो पूरा हो सके, ठीक है? तो वो सारा जुटाना भी खलीफाओं का या खिलाफत संस्था का काम था। अब पहले चार खलीफा कौन थे? देखो जैसे ही पैगंबर मोहम्मद की डेथ होती है तो डेथ के बाद में चार खलीफा बनते हैं। पहले थे अबू बकर, दूसरे थे उमर, तीसरे थे उथमान और चौथे थे अली। ठीक है? तीनों ने ही अबू बकर उमर, उथमान और अली, इन चारों ने ही मोहम्मद साहब की जो शिक्षाएँ थी, उनके जो विचारधाराएँ थी, उनके द्वारा जो कही गई बातें थी, उसको फैलाने का प्रचार प्रसार करने का काम किया, उम्माओं का गठन किया, एक राजनीतिक संस्था के रूप में उनका निर्माण किया और उनकी देखरेख की और उनको जो भी जरूरतें थी, उनके संसाधन के रूप में जो भी जरूरतें थी, उसको पूरा कराया। अब इसके बाद में जो सबसे लास्ट थे खलीफा जिन, जिनका नाम क्या था? अली था। तो अली के साथ में एक लड़ाई होती है किसकी? मोहम्मद साहब की पत्नी आयशा के साथ में। ठीक है, एक युद्ध होता है मोहम्मद साहब की पत्नी आयशा के साथ में और इस लड़ाई को कहा जाता है ऊँट की लड़ाई। और ये कब हुई थी बच्चों? ये हुई थी छह सौ सत्तावन में, 657 ईस्वी में ये लड़ाई होती है। अब इसमें क्या होता है? इसमें जो मोहम्मद साहब की पत्नी आयशा थी वो पराजित होती हैं और जो अली है वो क्या हो, होते हैं? वो जीत जाते हैं। ठीक है, और ये कहाँ रहते थे? अली कहाँ रहते थे? ये अली रहते थे कुफा में, एक जगह थी कुफा, वो वहाँ रहते थे अली। अब इस लड़ाई के बाद क्या होता है? इस लड़ाई के बाद में जो अली के पीछे चलने वाले लोग थे वो दो विचारधाराओं में बंट जाते हैं। एक था, एक विचारधारा वो थी जो अली के साथ थी और एक विचारधारा थी जो मोहम्मद साहब के साथ थी, यानी उनके आ, उनके पत्नी जो आयशा थी उनके साथ में रहने वाली थी। तो देखो, जिन लोगों ने हजरत अली का साथ छोड़ दिया उनको क्या कहा गया था? खर्जी कहा गया था। जिन्होंने अली का साथ छोड़ दिया उन्हें क्या कहा गया? खर्जी कहा गया। और इतिहासकार ये बताते हैं कि इन्हीं खर्जी में से कोई एक खर्जी था जो कुफा की मस्जिद में जाता है और अली की हत्या कर देता है। जो कुफा जहाँ पर वो रह रहे थे उसी की मस्जिद में जाता है और अली की हत्या कर देता है। तो इस हत्या के साथ ही जब ये इनकी अली की हत्या हो जाती है तो इस हत्या के साथ ही जो खलीफा का जो एक प्रचलन चला आ रहा था वो धीरे धीरे क्या होता है, समाप्त हो जाता है और खिलाफत की, खिलाफत भी यहीं से समाप्त हो जाता है। ठीक है, अब इस खिलाफत के बाद में जो स्टार्ट होता है वो अब वंशावली प्रणाली स्टार्ट हो जाती है, एक राजवंश स्टार्ट हो जाता है अरब प्रायद्वीप में हम देखते हैं। ठीक है, तो उन राजवंशों के बाद में बच्चों हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे अच्छे से। I hope कि आपको मेरे द्वारा बताया गया जो भी कंटेंट है, जो भी बातें हैं, जो भी टॉपिक्स हैं वो अच्छे से समझ में आई होंगी। एक आपके दिमाग में एक क्राइटेरिया, एक अच्छे से एक माइंड मेकअप हो गया होगा कि इस्लाम धर्म का उदय किस प्रकार से हुआ, किस तरीके से मोहम्मद साहब ने पूरे अरब प्रायद्वीप को किस तरीके से एक किया और इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार किया और उनकी सुरक्षा करी, खलीफाओं ने किस किस तरीके से काम करा, तो एक माइंड मेकअप आपके दिमाग में बन गया होगा। इसके बाद में एक संतुलित वंश स्टार्ट होता है, एक राजवंश स्टार्ट हो जाता है, उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अगर मेरे द्वारा प्रोवाइड किया कंटेंट आपको अच्छा लगा हो बच्चों, तो इस कंटेंट को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करो, सब्सक्राइब करो। जो अगर आपके कुछ क्वेश्चन हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपका फ्रेंड सर्कल हो, आपका कोई स्टडी ग्रुप है तो उसमें इस कंटेंट को शेयर करिए। आपने बहुत प्यार दिया है, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.